असलाम अलेकुम नमस्कार सस्विया काल और गूड इवनिंग मैं वर्दु काजमी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ यू हमारे साथ हैं जी साजित ताड साब बहुत शुक्रिया सर क्या आज आपाएं तैंक यू सो माचार्जू मैं आज बड़े हैवी हाटेड सबसे ज्यादा मुझे फिकर आज आपकी है कि आप एक उस शहर में बैठी है जो इस वकत गाजा का नक्षा पेश करता है दूसरा आज का बलाग जो है मैं दो लोगों के नाम करना चाहूंगा एक तो आज 26 11 की को जबा किया गया, मरडर किया गया और आज दूसरा जिननके नाम करना चाहूंगा आज च्छे का हूँ के नाम जिनके बच्चे आज इस्लामाबाद में मारे गए हैं. उसमें कुछ रेंजर्जर्स थे जिनका पाकस्तान की फार्नल पालीसी और किसी चीज़ के साथ कोई र दोशा आदमी जिसको जहनी तोर पे मार करकी यहां लाया गया एक बंदा वो मारा गया है और चार रेंजर्स मारें गये उनके बच्चे उनके नाम आज़ा मैं अफसोस करना चाहूंगा उनकी माउं से दुख का निसार करूंगा कि वापस नहीं आएंगे आप पावर पालिट मैं सारी जिन्दगी नहीं भूल पाऊंगा अर्जू एक सेप्टेंबर 11 मैं यहां उस दिन लिटरली मैं एक जगा मीटिंग पर था उसको उन्होंने मनसूफ किया तो मैं गाड़ी लेकर निकला तो मैं कालें सुन रहा था लोग आखरी कालें अपने बच्चों को कर रहे थ हैं मुझे गाड़ी एक घड़ा खड़ी करके तो रोना पड़ा इतना इतना मेरे लिए एक ट्रामा था दूसरा मुंबए जो वह भी मेरे लिए ट्रामा था जिस तरीके से बंबे ट्रें स्टेशन के ऊपर लोगों को निशाना बनाते रहे वो लोग जिस तरीके से तरो अटेल में गय से सथ जिस तरीके ने ने उन्हों ने वहां पे उन लोगों को और पीछे से खास कर जो बंदा उनका हैंडलर था और मैं बहसी ते एक मुसल्मान मैं वो भूल नहीं सकता वो कहता था कि बाहर निकल के आग लगा दो मार दो तुम जन्नत के क्रीप पहुँच चुके आर्जु जन्नत इस तरह नहीं बलकि इसके बारे में आपके देखने वालों से बात करना चाहूंगा अगले दिन मुझे किसी ने ये एक चीज भेजी है फिक्शनल है ख्यालाती है उसके उसका अपनी सोच है लेकिन मैं हैरान उसके बात हर धर्मा हर मजब जो है वो मुक्षा का निर्वाना का जन्नत का सिवर्ग का कांसेट देता है तो उस बंदे ने मुझे वो एक मीम भेजी उसमें वो बंदा कह रहा है कि खुदा के पास जब जाते हैं हम पूछते हैं कि हमें बहुत सारी जिनकी बहुत अच्छे काम किये हैं तो आगे से खुदा भगवान वाहे गुरूस को कहता है कि मैंने तुम्हें जन्न तो दी थी वहाँ फूल थे, वहाँ पे शेहत थे, खुब्सूरत लोग थे तुम्हारे दोस्त थे, गर्मी थी, सर्दी थी तुम्हारा दिल करता था, ठंडी चीजें पीने को ठंडी पी लेते थे गरम पीने को दिल था, गरम पी लेते थे, लेकिन तुम अपनी जन्नत को पहचान नहीं सके हो, इसमें मेरा कहके सुपर है, आज के दौर में अगर हम अपनी जन्नत को नहीं पहचान पा रहे आर्जू तो इसमें दुनिया क्या कहके सुपर है, आज मैं बड़ा दुखी हूं पाकिस्तान फिर हार गया पाकिस्तान अपने 77 में कई दफार हा रहा है लेकिन आज फिर हार गया और मैं उसको आइट विटनस कर रहा हूं सबसे ज्यादा मेरी जजबाती यह है कि मेरी आँखों के सामने मेरा मेरा मुल्क जल रहा है और मैं उसके लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा है यह बहुत बढ़ी चले मैं आप आज देखने वालों को दस खबरें जो हैं दस चीजें जो पॉइंट्स हैं वो शेर करना चाहूंगा सबसे पहले तो यह कहना चाहूंगा कि दुनिया आपको अबेंडन नहीं करती दुनिया आती है आज भी जहां डी चॉक बन चुका है वहां गोलियां चल रही है शेल चल रहे हैं लेकिन 75 लोग जो हैं बेलारूस से आके बमाएं उनके सदर के वो इसलामबाद बैठें जिनमें 63 उनके साथ वहां के बहुत बड़े बिजनसमें आये हैं जो पाकस्तान में बिजनस करना चाहते थे उनका क्या कसूर उनको वापस भीजते हैं उनसे माफी माफी मागएं मलके कि यार हमने तुम्हें घल्स जगह मैं बुला ली है वापस चले जो हैं हम कारोबार के तो लाइक नहीं मैं यह मैं सबसे पहले दुख है कि दुनिया आपके पास कारोबार करने के आती है लेकिन आप उनको उनके साथ उनको क्या देते हैं क्या उनके साथ दूसरी बात डाक्टर जेशंकर साथ में बात की है कि अगली वार जो होगी वो चिप्स की हो अब वो यह नहीं बता सके कि आलू के चिप्स होंगे या किम्प्यूटर के चिप्स होंगे क्योंकि हम तो अलू के चिप स्बीनी बना सकते आप चिप्सओं की बात कर रहे हैं यह हमारे पठान भाइज इनुन ने आज हमला किया इसलामबाद पर यह चिप्स बनाने आएं यहां पर क्या लेने आए और इनके नारे देखे जाया अल जिहाद-जिहाद के इनका अगले चिप्स बनें इस कंट्री के लग है जलें जो उनका सहमीक सहाइक कंडक्टर की तरफ टलॉक छॉपकर साब की वाकि viene चैता ते पानी पर होंगी अगली सहाइक कंडक्टर पर होंगी अगली सहल इसना नौत सब्सक्ट दोश प्रोग्राम बनाया है विवेक विवेक रामा स्वामी ने और इलान मस्क ने उन्हों ने पूरी फैडल गर्मन को आइटिफिशल इंटेलिजेंस की हेल्प से ठीक करना है आप कहां है आप कहां है नारे सुनें आज वो पिंकी पीर्णी उपर चड़ी है साद उसके एक बाबा जी है अली अमीर गंडा पर उस सर पे सफेद कपड़ा कहता है यह कफन है डिरेक्षिन क्या है मुझे दुख है आज मैं बल्के भारतियों से भी इजहार करना है चाहँ europé कि मिवाज़खोकर क्वश करना सी क्यूंकि मैं दात्य तौर पर न देखा जाए हम सारी बहरति हैं यंदिधीन हैं इंडिंध्यमना इंड्वेली के बच्चे इंडिस permett पाकि जा रहा है लेकिन दो साइडों पर आग जल रहे हैं दो साइडों पर आग है आज बंगलादेश भी चल रहा है पाकस्तान के चाइना ने चाइना के द्रवाजे पर आगे लगी है कि भारत की त्रक्की आप क्या समझते हैं कि रुख जाएगी सवाल ही प्यादा होता है वो पाकिस्तान में होना था कप क्या होना है आप की बात कर रहेंगे जो कंट्री स्रवाइवल में जंग लड़ रहें स्रवाइवल की वहां पर क्रिकट क्या करें तो रिक्मेंडेशन इनको स्पोर्ट्स बैं कर देने चाहिए यहां आर्जु मैं जो पूछ जो दोनों बंगला अपने एक स्टिंग पर जा रही है डेडिक्राइशन वहां पर हिंदुओं का उन्होंने जीना बंद कर दिया बंगला देश के अंदर आज वहां पर उनके जो एक रिलिजिस थे उसके मंदर के उनके ओपर केसी से हैं अदासा और उनको छोड़ा नहीं जा रहा है और दूस अचिया की वाज़ा से और कल पर सुखबर चल रही है पता नहीं किसी ने चलाई है कि उनकी बची जो है वह कहीं ड्रंक ड्राइविंग में प्रकेड़ेगे किसी फॉरंग चालात उनके खराब हैं क्योंकि अमेरिका में आये थे तो भाइजन जो बाइडन से मिलते रहे बि जाने क्या होगा क्या नहीं होगा मेरे मेरी बला से दुख जो इस बात का है कि फ्यूचर आगे जाने के पीछे जाएंगे उसकी वज़ाई है बच्चों को रैडिक्लाइशन लिए उन हिंदूों को सजा इसलिए दी दी जा रही है कहते हैं कि वह सीना वाज़त के हिंदूों के तंग करोगे मंगला देश में ठीक है पाकस्तान से हिंदू निकाल दिये ठीक है उन्होंने मुसलमान भारत से निकालने शुरू कर दियों तो फिर क्या हो करो और मैं इन बंगाली ओं से पूछना चाहूँगा सारे बंगाली तो यहां से भागते हो तो भारत मैं अक्सर आपसे सिख दोस्तों को कहता हूं कि यहां फॉर्म कंट्रीज में खड़े होके फैशन के तौर पे खालस्तान के जो नारे लगाते हो यह देखो कि भारत के अंदर जिन स्टेटों के अंदर सिख माइनौरिटी में वहां उनके अहलाद के हो उनके दिल पे क्या गु उसके बिलीव पे निशाना बनाना या नफरत उसे करनी यू बेक यूसेफ सो स्मॉर इंसान जब यह बात करता बहुत चोटा अपने आपको कर लेता है लेकिन पसंद अपनी अपनी नसीब अपना अपना ज्यादा तर लोग जो है मेरे वाले साब एक एजुगेटेड परस समय रिक कर लेते हैं हर दुसरे शायर के अंदर एक बाबा जी होते हैं मुढ़ें आडा बाबा वो लड़के देता हैосारह किसी को पाकस्तान को सबसे बड़ा हो रहा है एक तो बेलरूस का वफद जो है वो यहां से गालियां देता हूँ आपको वापस जाएगा दूसरा आई एम एफ देख रहा है तीसरा दुनिया देख रही है कि आगे आपकी अटामिक पावर चलाएगी एक जैदू गरनी और उपर बु देखते हैं आप कहां तक आप जाते हैं कहां तक नहीं जाते लेकिन यह हो चुका है यह हो चुका है हो रहा है पाकस्तान हार चुका है पाकस्तान जल रहा है चले अगली बात उसमें करते हैं कि अमेरिका के लियास से डानल्ड ट्रम्प साब ने टैरफ वार का इलान किया है कि वो चाइना पे खासकर मेक्सिक और कैनिडा पर टरफ बढ़ाएंगे और चाइना की प्राइडर्स पे अपने टरफ बढ़ा देगे अगला जो इससे भी बड़ा एक पॉइंट है वो यह है कि उन्होंने एक गे सेक्टरी अफ ट्रेजडी एक प्रैक्सिंग बिलिएनर है स्कार्ट बैसंट उसका नाम है उसको पॉइंट कर दिया है जो कि उनके उपर एलिगेशन लगाई जाती थी कि ही एंटी एलबी जीटी कम्यूनिटी सिक्स्टी टू येज ओल्ड है और किंग उनका उनका की स्क्वे मैनेजमेंट उनका उनकी कंपनी का नाम है है और इससे पहले सोरो मैनेजमेंट में भी काम करते रहे हैं ये बहुत बड़ी बाद है ये मेरे ख्याल साथ ही ये भी आपको बताऊं कि उन्होंने इरादा जाहर कर दिया है कि फॉज में से सारे ट्रांस जेंडर निकाल दिये अमेरिकन फोर्स है वो 15,000 के क्रीब लोग हैं जिनको निकालेंगे एक नई डिबेट शुरू हो चुकी है दुनिया में सरफ 19 फोचें ऐसी है जहां पे गेंज को जाब दी जाती है दो सो में से और उसमें सबसे बड़ी बात है कि भारत के अंदर भी एम डायलेक शुरू हो डिशनल सी अप्रूबल बीबी नित्रियाहू ने दी है यह बहुत बड़ी बात है कि आज आप देखेंगे कि उनकी कैबनेट क्या करनी है अगला पॉइंट फिर मेरा भारत के हवाले से पपू गांदी जी की ब्रिटिश नेशनलिटी सोना है निकलाई उसके उपर एक इस्टी फिरडिश और अमेरीकन सीडिजन होलडर थे डूअल सीडिजन इस वक्त भी आपके रूल करने वाले ७ुजायटी अमेरीकन और ब्रिटिजिजन होलडरों है उससे अगली खबर जो य guideline है कि Dolan taking साब के सारे वब कर लिया गया है और उसमें अब देखें कि अब डानल्ड ट्रम्प सब आ रहे हैं कई चीजें सेटल होती नजर आ रही है जिस तरह जंगों के बारे में देखा जाए रशिया के हवाले से युक्रेन इस वक्त तडप रहा है हमें फंड दी जाएं फंड आपको पता है वो सारे खा पी जाते है और इस वक्त अगर देखा जाए तो बाइडन एडमिस्टेशन ने कोशिश की है कि जाने से पहले वो लैंड माइन्स बचा के जाएं जो उन्होंने इनको इजाज़त दी थी कि अपने लांग रेंज मजाइल जो हैं वों को टेस्क किया जाए पाकिस्तान के अंदर इस वक् यह कहते हैं स्क्रिप्टेड है यह सारा कुछ गमड चाहती थी कि इसलामबा चौक पे तक यह लोग पहुंचें फिर पीछे से इनकी रसाइब बंद करके तो बीबी को अरेस्ट किया जाए लेकिन मैं उससे अगरी नहीं करूंगा उसकी वज़ा यह है कि उसको आने की अज लेके जा रहे हैं बिल्खसूस वो आर्जू यह हैं कि इन्हें इनके पास रबर्ड बॉलर्ट्स थी और शेलिंग की इन्होंने आसू गैस की लेकिन दूसरी सबसे लाइव बॉलर्ट्स चलाई गई हैं और दूसरी तरफ भी आसू गैस के शेल्स फैंके गए हैं बलके से जो आसू गैस के शेल्स चले हैं साड़े चार चार हजार रुपे का एक शेल था जो चलाया गया अब वो कहां से आये हैं इस वक्त आपके देखा जाए दूसरी साइड पे जो सुबा सरहाद है उन्होंने पूरी प्लानिंग के जरीए जिस तरह एक वार प्लान होता है इ उसके अंदर पुलीस शामिल है सर अमेरिका की चरफ से भी स्टेटमेंट आया है ना स्टेट डेपार्टमेंट ने कहा है के जी इनको प्रोटेस्ट करने दिया जाए पीसफुल हो और इसके सब्सक्राइब अनुमों ने इनको प्रोटेस्स करने का हां लेकिन कानून के अंदर अंदरहा थे लेकिन का नुम के अंदर अगरने ले के साथ चले हैं गवर्मनेट की जो अँन सब्सक्राइब यसे लाइव बुल्ट्स चल रही है लोग वहां मैंने कई जनलिस्स ऐसे देखे हैं जुने ने उनको पुलीस के आपकी जो शेल्स हैं उन्होंने उठागे दिक्षारे रहे हैं और यह शेल्स किनके हैं यह आपकी पीटी आई के जो जो सपोर्टर थे उनके पास ते दूसरी स तो मेरा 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 यह एक सूभा दूसरे पर टैक कर रहा है जिसमें जीते गा को जीत रहा है आपका पूरा शहर इसलामाबाद इस तरह लग रहा है जिस तरह एक सीपोट है 700 कंटेनर ने माँ पिर साथ सो कंटेनर और मजाइटी के अंदर तो सुना है सामान भी अंदर मौजूद है जिन कारों करें बारे लोगों को अगर गोर से देखे आरजू पाकसान हार चुका है फिर हार गया है और लेकिन यह क्यों बार बा सब्सक्राइब आपको मैं शायद नहीं बताना एक और भी बात बताना चाहूंगा इस सारे हंगा में आप देखा आपके स्कूल यूश्टी अब बंग है और आपको पता कि पाकिस्तान के अंदर स्कूल सिर्फ साल में सौ दिन खुलता है तीन सो पैंसेट दिनों में स्कूल सिर्फ सौ दिन खुलता है और पासिंग मार्स क्या है 33 परसेंट आप इन सारे सरकम्स्टांसिस के जरी है आप दूसरी दुनिया के साथ हां आगे होगा क्या यह मैं आगे देखते हैं यह आगे होगा यह कि अब आगे बिलकुल तालबान स् क्या करेंगे तालबान स्टाइल का यह चलाएंगे यहां पर अलकादर यूनिवरस्टिक और बचीयां बचीयों की तालिव बन कर लिए आप बुर्के पहनेंगे और खवातीन के लिए बुर्का होगा बाहर निकलेंगे तो थपड़ मारेंगे बुर्के के बगार यह रखी थी और वो मान गये थे उन्होंने रिकार्डिंग कराई है उनको के यह जाके रिकार्डिंग जो है बीवी बुश्रा को बताओ कि यह संग्जानी चली जाए वहां पर सिडिंग होगी वो जाके बीवी को दिखाया तो उसने का नहीं मैं यह मानूँ तो आपके पठान यहां जहां चले जाते हैं पीछे नहीं आते हैं पठान उन्हें हमला पठानों से लेकर पंजाब पे कराया है लेकिन आपके आदारे मैं आज उनके जज्जों से पूछना चाहता हूं जो तरडब पना शुरू हो जाते हैं अडियाला जेल के लिए जो कहते हैं good to see you मेरी साथ साथ को सलाम कह रही ही आज वो किदर है कि एक खातून को अजाज़त है कि वो लोगों को उकसा के दूसरे एक सूबे के उपर अटैक करा रही है कि पठान पीछे नहीं उटते पठानों चड़ जो पंजाब के उपर वो उन लोगों को क्यों नहीं पकड़ते अली पीछे नहीं आठते क्या वज़या भी पाकस्तानी कह लेती ने कि पाकस्तानी हो तुम बहादर कौंग पठान उसने लफज इस्तमाल क्यों कि चले उसकी वज़या यह है अर्जू जब आप लोग मैंने कहा है लोग आते हैं दुनिया आपको देखना चाहती है आप हैल्दी हो करोबार करें बिजनस करें लेकिन आप फ्राड रिश्वत और तोड़ मार फोड़ मैं कहता हूँ मैं अगर ऐस अमेरिकन सीडिजन दिल करता है आज आई है मैं को लेटर लेकूं कि शर्म करो हला देखो जो तुम पैसा अमेरिकन का ब्लाड और स्वेट दे रहे हैं इस कं कि अंदर आई एमफ का पैसा लगा या नहीं लगा इसमें गुर्मन का पैसा इस्तमाल हो रहा है तो क्यों आज आखें अंदी है यह में बैठा है इसमें सर तीन बिलियन तो गौर्मिन ने भी खराश कर दी हैं कंटेनर लगाने में कहा यह जा रहा है आम पब्लिक विचारी कि वहर हो रही है किसी को यह नहीं कहता था कि नहीं की कि नहीं उन्हें अच्छा किया लेकिं इंटरनेशन कम्यूदि को देखना चाहिए न कर आप पहां पैसा नहीं भेजाना चाहिए आप ताल्मान अस्तान अइस्ट्राइबल अडुइज इ लगा दी है चैनी ने जबी स चला रहा है वो देख नहीं रहा किस वक्त दुनिया क्या देख रही है पाकिस्तान का नक्षा क्या है उपर से इसलामबाद के कोई भी ड्रोन इस वक्त आप देख लें आसु गैस और नीचे जो लोग है सारे वह आदे तो पठान भाई आदे मैं देखा किसी मुझे बेड़ी आर्जू आपको भी बुर्का पैन के बार निकलना पड़ाएगा आप त्यारी करें बल्के बुर्का अफगानस्तान से मगा लें कोई यह आपका फ्यूचर है मैं तो भाग जाओं भी सारी हां से लेकिन लोगों को मतलब समान नहीं पहुंच रहा शॉप्स तक ना सबजी ह है ना कोई और चीज है लेकिन ना गवर्मिन को ऐसास है ना पीटिया आए को खडिए अब पूछ रहें गाजा में पहुंच रहा है गासा में पी तो नहीं पहुंच रहा ना अगर घाजा में यह आहला थे तो आपके प्ला यहीं मैंने आपको क्या कहा है ड्रोन की स्रीट अब देखें ने फूटिंग में देखता हूं घाजा को भी देखता हूं आपको भी देखता हूं घाजा में भी नहीं पहुंच रहा है तो आप भूल जाती है राजू मैंने आई से दो मिने पहले कहा था मुर्गियां पाले लकडियां कठी कर लें का पानी के दो किनस्तर भर कि रख लें मैंने कहा था सूखे चने और गुड रख लें मैंने मिन्नत की थी आपके अब मेरी बास सुनती नहीं यू आ लिविंग इन अन प्रडिक्टेबल लेंड इस मुलत में कोई पता नहीं कि आधात को सोई हैं सुबह क्या होगा विल्कुल ऐसे हैं लेकिन कुछ भी व पानी के चार-पांच कनस्तर भरके रख लें और बुरका ले आएं देखें मैं बता रहा हूं इसके आपके आपके स्कूल कालेजिस बंद होने वाले एक आपने देखा नहीं के पीछे जो सारे खड़े हैं लोग तो पिंकी के कप्ड़े किस किसम के हैं विल्कुल उसके सप पूरे पंजाब से निकला सपोर्ज में नहीं निकले सफ पंजाब से कोई नहीं निकला शेन व में पॉरन कि वो गर्मेंट की मिशिनरी को इस्तमाल करें किसने इजाज़ दी थी है आपने इजाज़ दी आप सब ने इस सारे जुर्म के अंदर 23 करोड पाकस्तानी मुझरम है आज मुझरम है आज लें आप आप गुवर्न राज लगाते ना वहाँ पे ताकि वो इन चीज़ों को इस् कर रहे हैं वो शैलिंग आपके खर्चे पे आपने जो चल रही है बंदाश असरेंडर करें और मूव करें तालबान की तरफ से तालब नाइस तान बनाएं इसको आपको पहले भी पता है खांसाब का नाम तालबान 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 था उसका वाज बिलकुल सबसे पहुंच के बुलका आपके पास से मुझे डराए मत हैं होब के कुछ ठीक होगा बहुत शुक्रिया कि आपने जोइन किया थैंक यू सो मिच